Hi guys, bank Nifty और निफ्टी की एक और फ्रेश वीडियो में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में मैंने bank nifty का कल के लिए बेस्ट प्रेडिक्शन दिया है, बेस्ट लेवल दिया है। इसी के साथ मैंने शानदार ऑप्शंस के ट्रेड भी बताए हैं जो कि कल शानदार भागने वाले हैं। अलॉन्ग विद this कल निफ्टी की एक्सपायरी है, मैंने एक्सपायरी का व्यू भी दिया है। इसी के साथ दो स्टॉक भी डिस्कस किया है हमने। बाकी गाइस जो लोग मुझे नहीं जानते हैं, हाय गाइस, नमस्कार, मैं हूं आपका अपना प्रभात कुमार और स्वागत करता हूं हमारे Prabhat Trading Service के यूट्यूब चैनल पे। यहां पे हम bank nifty और निफ्टी की प्रेडिक्शन वीडियो अपलोड करते हैं वन डे बिफोर। तो अगर आप पहली बार देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब करिए, ठीक है गाइस। इस मंथ का हमारा टारगेट है 5 लाख PTS family subscriber. जल्द से जल्द हमारे सब्सक्राइबर आप लोग 5 लाख कंप्लीट करवाइए, दिसंबर मंथ का टारगेट है। तो जो भी नए लोग देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब करिएगा, राइट। अगर मैं बात करूं, सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूं मेरे प्रेडिक्शन वीडियो की जो मैंने कल अपलोड की थी आज के लिए। मैंने बोला था कि निफ्टी में, सॉरी मैंने आपको बताया था कि bank nifty में फ्रेश सेलिंग आएगी 46,900 के नीचे। आज आपने देखा 46,900 तोड़ने के बाद 46,750 का लो लगाया। जो मैंने इस वीडियो में बोला था एग्जैक्टली वही हुआ, ठीक है। और देखो मैं तो ये कह रहा हूं कि ये तो मैं तो कुछ कर ही रहा नहीं हूं, ये सब आप लोग का प्यार और भगवान का आशीर्वाद है, ठीक है, कि मेरी एनालिसिस अच्छी जा रही है। मैंने यूट्यूब पे पता है, मैंने ये वाली वीडियो में 47,100 का पुट ऑप्शन दिया था, 140 पॉइंट्स इसने दिया आपको, राइट। और किस किस को ध्यान है, अच्छा कमेंट सेक्शन में जरा लगाओ हाजिरी, जरा अटेंडेंस लगाओ, किस किस को ध्यान है। मैंने इस वीडियो में HAL का स्टॉक बताया था, मैंने बताया था कि इसको गवर्नमेंट का ऑर्डर मिलने वाला, भागने वाला है। आज 180 पॉइंट ऊपर गया है। मैं कहता हूं ना, डंके की चोट पे पड़े के चक्कर में कोई नहीं है पीटीएस फैमिली की टक्कर में, ठीक है। अगर आप सोच भी रहे हैं कहीं और जाने का, छोड़ दो, अनसब्सक्राइब कर दो, बाकी लोगों को मत देखो, राइट। इतना कॉन्फिडेंस है, इतना कंटेंट में दम है मेरे, राइट। चलिए जी, नहीं अनसब्सक्राइब नहीं <laughs> ये नहीं गाइस। बाकी अगर आप सोच भी रहे हैं कहीं और जाने का, किसी और यूट्यूब पे, मत जाइए। इतना मैं कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूं, ये वीडियो बेस्ट होगी कल के लिए। ये देखने के बाद कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। दमदार जबरदस्त कंटेंट देता हूं, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। तो कल के लिए कुछ फीडबैक, सॉरी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। यूएस का जो फीचर्स है 50 पॉइंट प्लस है। ऑप्शन चेन में उतना कुछ खास नहीं है क्योंकि नए फ्रेश कॉन्ट्रैक्ट शुरू हुए हैं। और कल ध्यान रखना, कल प्रीमियम डिके होगा फर्स्ट हाफ में, तो बी केयरफुल। आप सुनो तो देखो, bank nifty मैंने कल एक डिस्कस किया था, कौन सी वीडियो में, ये वाली वीडियो में। भाई कमेंट तो बनता है यार, एटलीस्ट कमेंट करिएगा HAL stocks के लिए और bank nifty के प्रेडिक्शन के लिए, सेलिंग साइड के लिए, ठीक है। मैंने बताया था कि देखो काइंड ऑफ ट्वीजर टॉप बना है और सेलिंग आ सकती है। मैंने दोनों साइड भी दिए थे, लेकिन सेलिंग बड़ा जबरदस्त आई है 46,900 के नीचे। अब आज bank nifty एक बिल्कुल ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म करके गया है, देख पा रहे हैं।
ये रेजिस्टेंस है और ये सपोर्ट है। कल के लिए भी मैं दोनों साइड हूँ, 50 एंड 50% चांसेस दोनों साइड है, राइट। सेलिंग आएगी सपोर्ट के नीचे, पहले सेलिंग समझ लेते हैं, ठीक है, क्योंकि आप देख पा रहे हैं हर बार ये 2 दिन से सपोर्ट बचाया जा रहा है, बचा रहा है। अगर ये सपोर्ट कल टूटा, फ्रेश सेलिंग, यानी 46,740 के नीचे फ्रेश सेलिंग, 46,640, 46,540, 46,440, ये तीन हमको टारगेट देखने को मिलेंगे। क्लियर है? अगर ये 740 के लेवल टूटा तो देखो फिर तो भाई गैप फिलिंग कर देगा डेफिनेटली, ठीक है। ऑलराइट, नाइस। चलो यहाँ पे काम करिएगा, 46,700 का पुट ऑप्शन देखिएगा, ऑब्जर्व करिएगा, 13 december वाली एक्सपायरी रहेगी, ठीक है। 360 से 370 के अबव आप मतलब इसको कंसिडर करना है। 350 का स्टॉप लॉस लगा के 420, 450 एंड 470, ये तीन टारगेट। क्लियर है? ये होगा फ्रेश सेलिंग। हेलो <coughs> अच्छा, अब समझते हैं। देखो यहाँ पे ना आपको क्रिस्टल क्लियर एनालिसिस मिलती है, ठीक है, तो प्लीज यार सब्सक्राइब किया करो जो भी लोग नए देख रहे हैं। ध्यान रखो, मैं एक चीज बताता हूँ आपको, 46,400 और 46,300 के आसपास आप फुल प्रॉफिट बुक कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे इंपॉर्टेंट वेरी सपोर्ट है, <laughs> ठीक है। अच्छा, अब समझो आगे, अब अगर किसी वजह से गैप अप हो गया या रेजिस्टेंस पे आ गया तो वहां पे खरीदने का सोचना मत, सेलिंग करनी है। क्या क्या रेजिस्टेंस है हमारे पास, देखो पहला देखो रेजिस्टेंस तो याजी वाला है, यानी कितना है जी, 46,950, 46,950 का R1 है रेजिस्टेंस 1। रेजिस्टेंस 2 कौन सा है, 47,100, 47,100। और R2 पता है क्या है, R2 है 47,240। ये देखो, ये देखो और ये देखो, 47,240 R2 and ये R3, ठीक है। इन तीनों के आसपास कहीं भी आ जाए, ऊपर बेयरिश हैमर फॉर्म करे, लो तोड़े, शॉर्ट करके चलना। क्लियर है? यहाँ पे कौन सा पुट ऑप्शन लेंगे ये मैं कल आपको पीटीएस ऐप पे और टेलीग्राम पे बताऊंगा। अच्छा, पीटीएस ऐप को नहीं आप जानते हैं, मैं बता दूं गाइस, हमने क्रॉस कर लिए हैं 100 के डाउनलोड्स हमारे पीटीएस ऐप पे। पीटीएस ऐप पे मैं आप लोगों को free of cost chart share करता हूं, लाइव मार्केट में अलग अलग पैटर्न शेयर करता हूं, कॉल के, पुट के, ताकि आप लोग समझ पाए। देखो मैं बता दूं, मैं अभी सबका धंधा बंद करने वाला हूं, जितने भी टिप प्रोवाइडर हैं। देखो आप लोग क्यों लॉस कर रहे हो, क्योंकि आप लोग टिप प्रोवाइडर के पीछे लगे रहते हो। आपको चाहिए शॉर्टकट पैसा, नहीं बनेगा, झूठे वादों से बच के रहो, <laughs> ठीक है, ध्यान रखो। रियलिटी ये है मार्केट की कि लॉस भी होता है, प्रॉफिट भी होता है, but we have to make sure कि प्रॉफिट हमेशा बड़ा रहे, लॉस का रेशियो छोटा रहे, समझ रहे हो? <laughs> ये चीजें हैं। अब देखो यहाँ पे, हेलो हेलो, आप सुनिए, <laughs> आज मैंने पीटीएस ऐप पर टेलीग्राम पे 9:23 पे पता मैंने क्या शेयर किया, मैंने पुट ऑप्शन का चार्ट शेयर किया, 47,000 के पुट ऑप्शन का चार्ट। मैंने बोला हायर लो सस्टेन कर रहा है, हायर लो बना रहा है, सपोर्ट पे है, उस टाइम देखो सपोर्ट पे था ये चार्ट देखना, एंड प्राइस चल रहा था 350 से 360 के आसपास, और मैंने बोला कि हायर लो सस्टेन कर, हायर लो बना रहा है, और अगर सस्टेन करता है तो ऊपर जाएगा।
ठीक है, मैंने इतना लिख दिया। अच्छा आप सुनो, चार्ट पैटर्न की पावर 350 से पता है कहां गया ये, विश्वास नहीं करेंगे आप, 420 और 520 का 517 का ही लगाया है। मैं कहता हूं ना, अगर आप मेरे पास आए खाली हाथ नहीं जाएंगे, ये गारंटी है, राइट। सोचिए अब जिसने ये चीज देख के, इस चार्ट को देख के अपने हिसाब से ट्रेड किया होगा, डेफिनेटली प्रॉफिट बनाया होगा उन लोगों ने, ठीक है। देखो हर कोई रीजन नहीं शो करेगा, तो ये मैंने हमारे PTS app पर टेलीग्राम पे शो किया था, ठीक है, जाके क्रॉस चेक करिएगा। और भी मैंने बाद में और भी ढेर सारे मैंने चार्ट शेयर किए थे और सारे चार्ट बहुत बढ़िया गए थे, ठीक है, आप लोग एक बार क्रॉस चेक करिएगा। देखो एक मैंने चार्ट शेयर किया था 46,500 के कॉल का, 270 पे था उस टाइम पे, ठीक है। <laughs> आप लोग विश्वास नहीं करेंगे, 270 85 से 311 का हाई लगाया इसने। आप समझो, आप लोग समझ रहे हो ना, ये मैंने दिया था 10:33 पे। तो कौन कहता है यार पैसा नहीं ऑप्शंस बाइंग में है, बट हाँ समझदारी से सीख के बनता है पैसा, यहाँ पे टिप्स के थ्रू नहीं बनता है, <laughs> ठीक है। PTS app पे और टेलीग्राम को ज्वाइन, PTS app को डाउनलोड कर लो, एंड्रॉइड iOS दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, लगभग 49,200 सब्सक्राइबर है, ठीक है। कल आपको मिलता हूँ शानदार, ठीक है। और देखो जो भी मैं आपको चार्ट शेयर करता हूँ उसको उसके पैटर्न को ना नोट डाउन किया करो, पैटर्न्स बनाया करो अपने नोटबुक में, ऐसे बना लो नोटबुक, उस नोटबुक में लिखा करो कि आज ये पैटर्न सर ने सेंड किया, आज ये पैटर्न सर ने सेंड किया। गॉट it ना, ये चीजें हैं। टिप्स के लिए मत आना यहाँ पे, मैं बता रहा हूँ साफ साफ। ऑलराइट, <laughs> तो सेलिंग का मैंने बता दिया है, ठीक है, राइट। आप समझो बाइंग का, गैप अप का मैंने बता दिया, ऊपर रेजिस्टेंस पे कैसे सेल करके चलना है, <laughs> फ्रेश सेलिंग कैसे करके चलना है। अब समझो सेफ बाय कब होगा। देखो सेफ बाय होगा, मैं आपको वन डे के चार्ट दिखाता हूँ। देखो वन डे के चार्ट पे ये ऑल टाइम हाई का रेजिस्टेंस था, जब टूटा तो अब क्या बन चुका है, सपोर्ट, करंट सपोर्ट बन चुका है। 46,000, सुनो 46,400, 46,300 एंड 46,200। भैया जी ये तीन सपोर्ट हमारे पास जबरदस्त वाले हैं। यहाँ पे आपको हेलो सेफ बाइंग देखने को मिलेगी, बट आफ्टर सम कंसोलिडेशन। यहाँ पे जब तक ऐसे मत खरीदना please, note down golden statement, it has to make some range, उसके बाद जब रेंज का ब्रेकआउट करेगा तो बाय करके चलना है, ठीक है, ध्यान रखना, राइट। यहाँ पे कौन सा कॉल ऑप्शन आपको कंसिडर करके चलना है, कौन सा कॉल ऑप्शन भागेगा ये बताऊंगा वीडियो के एंड में, वीडियो को देखते रहिएगा। क्लियर है? चलिए जी, bank nifty का मैंने पूरा क्लियर कट आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। और एक हल्का सा हिंट दे दूं, bank nifty में फ्रेश बाय तभी आएगा जब bank nifty ये वाला हाई तोड़ता है हमारा 5 दिसंबर वाला, यानी 47,240 से जब लेवल तोड़ेगा तभी जाके फ्रेश FB, Facebook मत समझना, <laughs> ठीक है, फ्रेश बाय देखने को मिलेगा। चलो जी निफ्टी समझते हैं। देखो जी निफ्टी का क्या सिनेरियो है। निफ्टी तो भैया मुझे थोड़ा डेंजरस लग रहा है ऊपर के लेवल पे।
निफ्टी में दोनों साइड है कल में, इसका एक्सपायरी भी है, तो देखो निफ्टी रेजिस्टेंस पे खड़ा है, ठीक है। मैंने आपको साफ साफ बताया था ये वाली वीडियो में कि निफ्टी ऊपर साइड सेफ नहीं है बाइंग करने के लिए, और देखो डिट्टो वही हुआ, निफ्टी ऊपर खुला और वहां सेलिंग आई, ठीक है। आप सुनो, अब निफ्टी जितना 20,950 के नीचे रहता है, सेल बिलो करके चलना है, ये टारगेट होगा, यानी 20,850, ये 20,850 का हमारा टारगेट होगा। 21,000 का आप लोग पुट ऑप्शन ले सकते हैं, ठीक है। कल वाली एक्सपायरी 7 december वाली एक्सपायरी, करेक्ट। आप समझो, अब निफ्टी में फ्रेश सेलिंग कब आएगी, जब ये लेवल टूट जाएगा, ये वाला यहाँ तक के टारगेट के लिए। कब बता रहा हूँ मैं, किसके नीचे, निफ्टी में 20,820 लिख लो, जब रेंज बनाएगा इसके नीचे, जब रेंज बना के जब तोड़ेगा 20,820 के नीचे फ्रेश सेलिंग आएगी। टारगेट हमारे ये होंगे, कौन सा, ये वाला 20,720 के टारगेट के लिए। क्लियर है ना ये चीज़? तो ये ओवरऑल एनालिसिस है। और देखो 20,820 के नीचे मैं क्यों सेलिंग दे रहा हूँ, क्योंकि हमारा एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी है, देख पा रहे हो ये चीज़। अगर ये टूटेगा तो फिर फ्रेश सेलिंग आ जाएगा यहाँ तक के टारगेट के लिए। लिख लो एक एक चीज़ें। अच्छा, जब 20,820 का जब लेवल टूटेगा तो यहाँ पे काम करना, 20,950 का पुट ऑप्शन आप कंसिडर कर सकते हो, ठीक है, करंट मार्केट प्राइस पे। गाइस निफ्टी में थोड़ा बाइंग अवॉइड करूंगा मैं, क्योंकि निफ्टी बहुत ओवर बॉट हो चुका है। कल के लिए दो स्टॉक टाइटन और टाटा मोटर, दोनों टाटा ग्रुप के हैं। कल का एचएल तो भैया बड़ा ज़बरदस्त भागा है, जो मैंने कल रिकमेंड जो मैंने कल एनालिसिस किया था। टाटा मोटर्स क्यों ऊपर जा सकता है, देखो चीज़ों को समझने का प्रयास करो, देख पा रहे हो रिट्रेसमेंट किया ऊपर जाने वाला, तो 724 के ऊपर फ्रेश बाय और 700 के आसपास बाय ऑन डिप, ठीक है। टाइटन समझो, देखो टाइटन आज नहीं तो कल भागेगा। गाइस देखो टाइटन हमको बाय करके चलना है। एक तो देखो फ्रेश बाय होगा हमारा इसके ऊपर, ठीक है, 3575 के अबव, ठीक है। और या तो फ्रेश बाय होगा, सॉरी बाय ऑन डिप पता है कहाँ होगा, ये देखो यहाँ पे सपोर्ट सपोर्ट, जब हमारा टाइटन सपोर्ट ले लेगा 3525 के अराउंड, 3525 के अराउंड, तभी आपको बीओडी करके चलना है। आज के लिए इतना ही। सरप्राइज ऑप्शन ट्रेड जान लेते हैं जाते जाते। अच्छा गाइज एक इंपॉर्टेंट अपडेट दे दूं, हमारा bank Nifty mentorship batch gold edition का क्लास कल दोपहर 1:30 बजे से शुरू होने जा रहा है। सभी लोग ज्वाइन करिए। ज़्यादा डिटेल लेने के लिए हमारे PTS app में आप लोग विजिट करिए। अच्छा, फीडबैक शो करना चाहूँगा वीडियो को लास्ट में, ताकि आप लोगों को पता लगे कि क्यों आपको मेंटरशिप बैच ज्वाइन करनी चाहिए। मैं इतना सीना ठोक के बोल रहा हूँ, फीडबैक देखने के बाद आप लोग खुद को रोक नहीं पाओगे मैं बैच ज्वाइन करने से। आइए मेरे साथ live trading करते हैं और मार्केट को समझते हैं, मार्केट की साइकोलॉजी को समझते हैं, ठीक है। चलो जी, सरप्राइज ऑप्शन ट्रेड क्या है मैं बता दूं। तो गाइज मैंने क्या बताया आपको, अगर bank nifty 46,400 और 46,300 के आसपास मिलता है तो वहाँ पे 46,400 का आप लोग कंसिडर कर सकते हैं सी, ठीक है।
13 december वाली एक्सपायरी करंट मार्केट प्राइस पे। किसी को आइडिया नहीं है प्रीमियम कहाँ खुलेगा उस टाइम पे, कितना डीके होकर खुलेगा उस टाइम पे, बट मान लो जब रेंज बना रहा होगा, जब रेंज का हाइट उड़ेगा उस टाइम पे जो भी करंट मार्केट प्राइस चल रहा होगा खरीद लीजिएगा 30 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ, ठीक है। That's so simple, that's so easy. रखता हूं मैं आज के लिए इतना ही, ठीक है। और यार कमेंट करिए एटलीस्ट। देखो मैं बस चाहता हूं कि आप लोग हमको बस सपोर्ट करो। जो लोग बस वीडियो देख रहे हैं आप लोग बस वीडियो देख के जाओ मत, लाइक करो, सुनो, लाइक करो, कमेंट करो और नए लोग सब्सक्राइब करो, ठीक है। एटलीस्ट यार कमेंट जब करते हो ना कि सर मैंने आज सीख के इतना प्रॉफिट बनाया, सर मैंने आपके यूट्यूब के लाइव ट्रेडिंग से सर सीख के मैंने इतना प्रॉफिट बनाया, मैं बड़ा प्राउड फील करता हूँ कि नहीं, मेरी PTS family educate हो रही है और मैं सफल हो रहा हूँ। चलिए ठीक है, ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, बाय बाय, thank you, जय हिंद।